नमस्कार दोस्तों, डीडी रिएक्ट एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वीडियो है पाकिस्तानी इन मुंबई। अच्छा जी, ये रियल एंटरटेनमेंट टीवी का वीडियो है। तो चलिए देखते हैं भाई कि पाकिस्तानी मुंबई में गए तो उनके साथ क्या हुआ।
से। अभी इंडिया की अगर बात करें जो कि नेबर कंट्री है, उन्होंने एक ड्रोन बनाया है अपना मेड इन इंडिया घातक के नाम से, जो कि रडार के उसमें नहीं आता।
जी जी। जी जी जी।
ठीक हो गया। क्या कहना चाहेंगे, वो टेक्नोलॉजी में किधर जा रहे हैं, हम कहाँ पे खड़े हैं, चाहे एग्रीकल्चर हो, चाहे डिफेंस हो, चाहे ओवरऑल।
देखिए सर, वो हमसे बहुत आगे हैं। वो अभी मैं आपको थोड़ी सी एक मिसाल दूंगा। अब मैं ट्रेन में जा रहा था तो किसी बंदे ने तेरह रुपये की टिकट ली ट्रेन में। ट्रेन तेरह रुपये की टिकट ली, किसी ट्रैवल कर रहा था किसी जगह।
तेरह रुपए की कब की बात है ये? तेरह रुपए की तो टिकट आज है नहीं।
नहीं, जैसे शहर में जाते हैं, लोकल जा रहे हैं, तो उसके उससे दिए पचास रुपये, बाकी उसका बैलेंस था कोई सैंतीस रुपये थे उसके। तो उसने उस बंदे को बोला कि मुझे सैंतीस रुपये दे दो। उसने बोला मेरे पास खुले नहीं हैं। वो कलेक्टर ने बोला, उससे बोला ऐसा करो मुझे तेरह रुपये सैंतीस रुपये के आगे की टिकट काट दो, लेकिन उतर वो उधर ही गया। इसलिए मैंने कहा ये तुमने क्यों किया? उससे बोला ये गवर्नमेंट के ख़जाने में पैसे जाएंगे, इसके ख़जाने में नहीं जाएंगे।
ज़बरदस्त।
ऑनेस्टी। फिर एक बारिश हो रही थी सिग्नल में, मैं इंडिया बम्बई के,
ये किधर की आप बात, आप वहाँ का आपने विजिट किया है। अच्छा, मैंने कहा शायद पाकिस्तान में, नो डाउट पाकिस्तान में भी ईमानदार लोग हैं, मोहब्बत
नहीं नहीं मैं मैं
पाकिस्तान में आप देखें ना।
करने वाले हैं।
बता रहा हूँ सर, सर मैं रिक्शा था तो मैंने रिक्शे वाले को बोला कि आप जाओ, बारिश हो रही थी बहुत तेज़, तो अकेले ही हम लोग खड़े थे।
अच्छा, वहाँ पे ये चीज़ है। अच्छा, और क्या आप एक और,
उससे बोला नहीं सिग्नल खुलेगा तो जाऊंगा, वैसे जाऊंगा नहीं।
अच्छा, वैसे हम यूरोप का ये सुनते हैं कि भाई यूरोप में रूल्स बड़े हैं, लेकिन आप इंडिया की ये बात बता,
सर आपको बता रहा हूँ, हम दुबई जाते हैं, हम दुबई जैसे बन जाते हैं। हम पाकिस्तान में रह के पाकिस्तान जैसे क्यों नहीं बनते? कौन सी परेशानी है हमें लोग?
यहाँ पे डर नहीं है, पता है कि हम इस तरीके से आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, गिव एंड टेक का सिस्टम है।
कि बाबा इधर गिव एंड टेक चलते हैं।
आप इंडिया किस सिलसिले में गए?
मैं तो सिंगिंग के सिलसिले मैं एज ए आर्टिस्ट भी हूँ।
अच्छा, उनकी टेक्नोलॉजी के हवाले से आपने बोला बहुत आगे, ये तो एक लाइन से बात ख़त्म कर दी ना आप, वो आगे चले कैसे गए? फिर उसके बाद यह है कि देखें 1947 में हम एक जैसे थे, एक साथ ही आज़ाद हुए, अपना सफ़र इकट्ठा शुरू किया। आज हम ये कहते हैं नहीं जी वो टेक्नोलॉजी में बहुत आगे, डेट्स इट, ये कोई जवाब नहीं है। वो कैसे आगे चले गए? उन्होंने एजुकेशन पे वर्क किया,
सुने, उन्होंने सबसे ज़्यादा एजुकेशन वहाँ है। वहाँ जो भीख मांगने वाला वो भी पढ़ा लिखा है। हर किसी बंदे का एक काम है कि उसने शाम को एक फ़िल्म का शो ज़रूर देखने जाना है, चाहे पैसे भीख मांगे वो। ऐसे भी लोग हैं जो एक टाइम पर खाना नहीं खाते हैं।
पढ़े लिखे तो
मतलब क्या मुंबई में ऐसा होता है क्या कि रोज लोग फिल्म देखते हैं क्या? मुझे नहीं लगता यार। मुझे तो सिनेमा हॉल में जाके देखे हुए कई साल हो गए हैं मूवीज में ऐसे नहीं देखता। मैं तो घर पे आराम से सोफे पे पसर के ओटीटी लगा के देखता हूँ वहां पे अपने <laughs> अपने ड्राइंग रूम में। पता नहीं, खैर।
भीख मांगते नहीं मेरे ख्याल से, लेकिन आप एग्जाम्पल के तौर
नहीं नहीं, ये छोड़ दे इस भाई, बहुत।
ठीक हो
देखें, आप सुनी सुनाई बात पे और बात है, आप किसी बात को फिजिकल जानते हैं, प्रैक्टिकल देखा हुआ तो आप उसकी बात करें।
हाँ आपने देखा। ठीक है।
बात यह है कि मैंने आपसे अर्ज़ किया कि यहाँ टैलेंट इतने हैं पाकिस्तान में कि आप उसको हिला देंगे, वो मुल्क हमारे आगे कुछ भी नहीं है, लेकिन हमारे टैलेंट को साथ हमारा कौन देगा?
ठीक है प्लेटफॉर्म नहीं है।
जी हाँ, अभी मैं बता रहा हूँ।
और ये हमारा जो डायलॉग है इसकी इसकी ना ये मजाक बन चुका है इंटरनेशनल लेवल पे कि पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है। नहीं ये मजाक बन चुका है वो इसकी
अब आप ये देखें पिछले उन्होंने अपनी जो पंद्रह अगस्त है पूरे मुल्क में इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ दी हैं पूरे मुल्क में।
जी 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 ऐसे ही है।
पाकिस्तान में अभी तक कोई एक यूनिट बता दें जिसने आके कि ये हमारे पास हमारे पास तो वसाइल हैं लेकिन काम करने का मौका कोई नहीं दे रहा ना उनको।
ठीक है नहीं वसाइल भी कम है हमारे पास इकॉनमी की जो सिचुएशन है
नहीं असल में हमारे कुछ तो ब्यूरोक्रेट्स ने फिर सियासतदानों ने भी मुल्क को चलने नहीं दिया उस तरीके से।
चलने नहीं दिया इससे तो मैं एग्री करता हूँ।
अब एक हमारी आर्मी है आर्मी हर जगह तो नहीं जा सकती ना।
ठीक है।
आर्मी तो देखें इस वक्त नहीं पूरा मुल्क इसीलिए कि बाकी नाकाम हो गए हैं ना तो आर्मी को मजबूरन आना पड़ा है।
नहीं वैसे आर्मी जाती है आजकल पाकिस्तान की आर्मी हर जगह जा रही है ये मतलब हाँ अभी हमारे जो हमारे जो चीफ हैं इस टाइम पता है यूएस के विजिट पे हैं।
जी बिल्कुल मैं यही कह रहा हूँ कि हमारी आर्मी ने ही सारा कुछ करना है तो फिर सियासतदानों की क्या ज़रूरत है?
क्या ज़रूरत है? और हमेशा ब्लेम ये कर दिया जाता है कि भाई आर्मी क्यों हर चीज़ में इन्वॉल्वमेंट करती है?
फिर इदारे बंद कर दें। हाँ आर्मी हमारा मुल्क हमारा मुल्क जितना भी चल रहा है वो सिर्फ़ आर्मी की वजह से अब चल रहा है।
नो डाउट जिसका जो काम है उसे वही करना चाहिए लेकिन पॉलिटिशियंस को भी सोचना चाहिए। चल कैसा रहा
चल अच्छा रहा है क्योंकि आर्मी देखें अभी आर्मी।
<laughs> अच्छा तो ये बताइए कि आपकी जो स्पेस एजेंसी है सुपारको, उसमें आर्मी के बंदे को चीफ क्यों बनाया जा रहा है? पिछले चार चीफ तो मैं जानता हूं जो आर्मी के बंदे हैं। क्या पाकिस्तान में एक भी साइंसदान नहीं बचा? क्या पाकिस्तान में एक भी पढ़ा लिखा आदमी नहीं बचा? पढ़ा लिखा का सेंस है कि जो साइंस और स्पेस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो। सुपारको में पाकिस्तानी सेना का मेजर जनरल रैंक का बंदा क्या कर रहा है, वहां उसकी क्या जरूरत है? और मैं ऐसे आपको सैकड़ों इदारे बता सकता हूं जिन पर सिविलियंस का अधिकार है, वहां पर आपके आर्मी के बंदे रिटायर्ड या सर्विंग बैठे हुए हैं। क्यों बैठे हैं? मुसीबत की जड़ आर्मी है। उसको जहां काम करना चाहिए वहां पर जाकर तिरानवे हजार सरेंडर हो जाते हैं, जो उसका असली काम है। जहां उसको काम करना चाहिए वहां पर अफगानिस्तान वाले आके, टीटीपी वाले आके ठोक रहे हैं, वहां पर परफॉर्मेंस नहीं आ रही है। जो असल काम है उनका, जो बेस काम है, जो प्राइमरी काम है उनका, टास्क है उनका। लेकिन जी बिजली कंपनियां चलानी है जी, पापा जोन्स चलाना है जी, हर इदारे पे जाकर बैठ जाना है, रिटायर्ड हो चाहे कुछ भी हो। आप बात करते हैं, आपके एक जज को उसकी औकात दिखाई एक रिटायर्ड आर्मी के बंदे ने।
वो रिटायर्ड आर्मी का बंदा लेफ्टिनेंट जनरल रैंक का था और वो किसी इदारे का चीफ है। कोई केस की सुनवाई हुई, जज ने कहा कि भाई इनको बुलाइए, इन, इन, इनसे तो पूछताछ होगी, इनकी बा, बा, बात रखनी है इनकी। उस रिटायर्ड फौजी ने कहा कि जज तेरी इतनी औकात, तू सर्विंग जज है ना, मैं तो रिटायर्ड हो गया हूं, लेकिन तब भी देख मेरी औकात क्या है। और उसने उस जज को हटवा दिया वहां से। वो जज ओएसडी बन गया है, ऑन स्पेशल ड्यूटी हो गया है, उसके सारे केसेस छीन लिए गए हैं, वो कुछ नहीं कर रहा, वो घर पे बैठा है। और आप बात करते हैं कि जी आर्मी ही चला रही है और आर्मी ही कर सकती है और ये कर सकता है वो कर सकता है। आर्मी ने किसी को उगने नहीं दिया है, पनपने नहीं दिया है किसी को। क्या बात करते हैं आप
चीफ साहब हर मुल्क में पहले जाते हैं, वज़ीर आज़म के लिए रास्ता बनाते हैं, उनके पैसों की बात करते हैं, वो मुल्क कहते हैं जी हम इन्वेस्टमेंट करने आ रहे हैं सिर्फ आर्मी की वजह से।
यानी उनकी बात पे ट्रस्ट किया जाता है, उनकी तो फिर ये डेमोक्रेटिक कंट्री तो ना हुआ, इसका मतलब प्राइम मिनिस्टर की कोई वैल्यू नहीं है।
आर्मी की बात पे ट्रस्ट किया जाता है और किसी की बात पे नहीं। नहीं है ना, मैं कह रहा हूँ यहाँ तो कोई है ही नहीं, सियासतदानों की एक ज़ीरो भी वैल्यू नहीं है इस मुल्क में, ना ही जो है ये इसके, ये सिर्फ अपना पैसा बनाने के लिए आते हैं, ये सारे अपने पैसा बनाने में लगे हुए हैं। एक आर्मी से ही हमने उम्मीद रखी हुई है और वो बेहतर कर रहे हैं।
दूसरी साइड पे देखें, हम इंडिया की अगर बात कर रहे थे, उनके आर्मी चीफ का नाम क्या है?
हमें नहीं
नहीं, और प्राइम मिनिस्टर का क्या नाम है?
वो तो मोदी साहब से
देखें वो, और हर जगह पे वही जाते हैं, मतलब जहाँ भी इंटरनेशनल विजिट पे, इवन यूएई, सऊदीया या यूएस में जहाँ पे भी जाते हैं वो खुद जाते हैं, उनके पॉलिटिशियंस जाते हैं।
वही जाते हैं ना, खुद जाते।
हमारे यहाँ से आर्मी चीफ जाते हैं।
सर हमारे मुल्क में टेक्नोलॉजी बहुत है, हाँ, लेकिन उसके ऊपर पीछे वर्क नहीं है, बैकिंग नहीं है। ऐसे ऐसे टैलेंटेड आपके यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजेस में लड़के हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। अभी हमारे
यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ, मुझे आइडिया है कि हर पाकिस्तानी ये चाहता है, खासतौर पे यूथ, खासतौर पे पाकिस्तान के स्टूडेंट्स ये चाहते हैं कि भाई हम कुछ पाकिस्तान के लिए करें, लेकिन जब प्लेटफॉर्म ही नहीं है तो हम कैसे करें?
सर देखें, किसी कंट्री में चले जाएं फॉरेनर में, अगर बंदे का टैलेंट है वो उसको संभाल लेते हैं, इधर आ जाएं, इधर आ जाएं, इसके ऊपर वर्क करेंगे, पैसे लगाएंगे, ये हमारे लिए वर्क करेगा। हमारे मुल्क में बोला ये काम कर रहे हैं तो इसको दबा दो, अभी ये छोड़ दो। ये अभी किसी ने पानी वाली गाड़ी बनाई, पानी से चल रही है, वो कहाँ है बंदा, पता है किसी को?
किसी ने ये भी बताया।
यार ये पाकिस्तानी गजब है यार, ये आईक्यू लेवल देख लिया मैंने इनका, पानी से गाड़ी चलती है। दुनिया पागल है, दुनिया तेल के पीछे अपने लाखों अरबों डॉलर खर्च कर रही है, दुनिया पागल है, है ना। कार्बाइड डाल के पानी से गाड़ी चल जाती है, लेकिन मेरे भाई वो कोई टैलेंट नहीं है, नो टैलेंट, क्योंकि वो सेफ नहीं है, वो नहीं चल सकती ऐसे, पानी से गाड़ी चलेगी। अमेरिका पागल है, सारी दुनिया पागल है भाई साहब कि पानी से गाड़ी क्यों नहीं चलाई यार, पानी से तो गाड़ी चल जाएगी। पानी से गाड़ी चलती थी पुराने जमाने में, जब कोयला डाल के भाप बनाया जाता था, स्टीम इंजन थे।
कैसी बातें करते हैं यार आप लोग यार। और आप सबसे बड़ी दिक्कत यानी कि पाकिस्तान की जनता इस पर विश्वास करती है। कार्बाइड डालकर पानी में उससे गाड़ी चलाना फर्जीवाड़ा है, हमारे यहां भी हो चुका है, लेकिन उसको कमर्शियलाइज नहीं किया जा सकता। हाइड्रोजन गैस अब जाकर थोड़ा मामला चालू हुआ है, जब उसके लिहाज से टेक्नोलॉजी डेवलप हुई है तो फिर तो सल्फर बड़ा ज्वलनशील है, सल्फर से कर लो सब कुछ, नहीं हो सकता ना सर अभी। और आप उसको बड़ा चढ़ा के कितना टैलेंटेड बंदा था यार, क्या टैलेंट था उसमें। ये हमारे गांव के बच्चे जानते हैं कि कार्बाइड को पानी में डाल दो, उससे गैस बनने लगती है, उसे गाड़ी चला दो, जो मतलब जो करना है कर लो। लेकिन वो सेफ नहीं है, धमाका हो जाएगा, आदमी मर जाएगा, उसके लिए इंजन डिजाइन नहीं है। ऐसा नहीं है कि लोगों ने सोचा नहीं है, लोगों ने बहुत सोचा, लेकिन वो कर नहीं सकते।
मतलब अ, सुना था कि जहाज़ कोई जो सा वो बनाया गया है, लेकिन वो अच्छा, जिसने जहाज़ बनाया
वो मेरा दोस्त था। बाद में उसने हेलीकॉप्टर बनाया, साइकिल के इंजन में लगाया। वो गवर्नमेंट के पास परमिशन लेने गया, परमिशन नहीं दी, उसे रात को अपने आप को गोली मार ली।
टैलेंट की कदर नहीं है हमारे मुल्क में, टैलेंट की कदर करें तो।
वहाँ पे आपने जो विज़िट किया, मैं जानना चाहता हूँ, देखने वाले बहुत से हमारे वहाँ के इंडिया के, मैं जानना चाहता हूँ कौन कौन से सिटीज़ आपने विज़िट किए, एक तो ये, और दूसरे नंबर पे कौन सी ऐसी चीज़ें जो आपने ऑब्जर्व की कि यार ये चीज़ पाकिस्तान में भी होनी चाहिए या ये वाला इस माइंड सेट पाकिस्तान में होना चाहिए।
पाकिस्तान में वफादारी होनी चाहिए अपने मुल्क के साथ, उधर है।
उधर है, कौन से सिटीज़ विज़िट किए?
मैं बम्बे, कलकत्ता, गोवा, आ, फिर ये क्या नाम, अहमदाबाद।
और ये किस सन में आप गए?
मैं नाइन्टी में मैं वहाँ था।
नाइन्टीज़ में गए।
तो मैं एज ए सिंगर भी हूँ, तो पप्पी लहरी है म्यूज़िक डायरेक्टर जो सिंगर है, मैं उनसे मिलने गया था। उनका एक शो था हमारे साथ पाकिस्तान में, तो मैं डबल ए का सिंगर भी हूँ, वो मेरा अपना शौक़ है।
देखिए वैसे तो टेक्नोलॉजी के हवाले से हम बात कर रहे हैं और बड़ा मज़ा आया, आपने अपने इंडिया के विज़िट के बारे में भी बताया। मैं चाहता हूँ कि आप सिंगर हैं, कोई एक दो लाइन कोई आप अगर सुनाना चाहें अपनी और मोहब्बत की एक वो, ठीक है, अपनी फेवरेट लाइन।
चल। तेरे प्यार में पागल हो गया दीवाना तेरा रे, सच होते होते हो गया दीवाना तेरा रे, माहिया तेरे प्यार में डूबी रे मैं डूबी रे।
क्या बात है जी, बड़ा मज़ा आया। ये आपका गाना पाकिस्तानी या इंडियन है?
क्या ना पाकिस्तान।
किन्होंने लिखा है? हाँ पाकिस्तान।
वैसे सच बताऊं, सच बताऊं, मतलब सच रिव्यू इनका गाना सुनने के बाद, ये सिंगर नहीं है, ये सिंगर नहीं है। अब हो सकता है कि आप ये मेरा वीडियो देखें तो आपको बुरी लगेगी बात, लेकिन कोई भी सुनेगा आपकी आवाज को, आ, आ, आपका जो टोन है वो एक प्रोफेशनल सिंगर का नहीं है। हाँ, बाथरूम सिंगिंग कर सकते हैं, घर में शौकिया गा सकते हैं, लेकिन जो एक सिंगर होता है ना, हमारे यहाँ के बच्चे इससे बेहतर गाते हैं। देखिए, ये बड़ा क्रिटिसाइज कर रहा हूं मैं, इसलिए कर रहा हूं क्योंकि रियलिटी यही है, रियलिटी यही है।
ये बता दीजिए लास्ट में कि क्या कहना चाहेंगे आप कि कैसे, ये देखें आर्टिस्ट बैठे हैं हमारे साथ, ये नफ़रतें ख़त्म हो और हम मुकाबला करें।
देखें जी,
मैं बार बार कहता हूँ मुकाबला करें इंडिया से, मैं चाहता हूँ मुकाबला करें, लेकिन टेक्नोलॉजी में, एजुकेशन
हम हम अपनी आर्मी, हम अपनी आर्मी से रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि देखें बांग्लादेश करेंसी में हमसे आगे चला गया, इंडिया हमसे आगे चला गया, बांग्लादेश जो हमारे एक के मुकाबले में चार रुपए मिलते थे वो भी हमसे आगे चला गया।
बहुत आगे चला गया।
हमें इतनी शर्मिंदगी महसूस होती है जब हम बाहर के मुल्कों में अपनी करेंसी का हाल देखते हैं। हम अपने मुल्क के वज़ीर आज़म से, आर्मी चीफ साहब से यही रिक्वेस्ट है कि कम अज़ कम हमें इतना जीने का हक इस मुल्क में दें कि हम इंडिया और बांग्लादेश को अपना सही फेस कर सकें कि हमारी करेंसी आपसे ज़्यादा बेहतर हो गई है।
पासपोर्ट की वैल्यू जो देख,
मुल्क के हालात अभी आर्मी चीफ साहब की कोशिशों से काफ़ी बेहतर हो गए हैं, महंगाई कम हो गई है।
सर आपने बार बार आर्मी चीफ साहब का नाम ले रहे हैं, नो डाउट हर अदारा अपने अपने तौर पे चलें कोशिश करनी चाहिए, लेकिन देखें
सर जी इदारे नाकाम हो गए हैं क्योंकि मुल्क में काम सिर्फ आर्मी कर रही है।
नहीं प्राइम मिनिस्टर का काम है, मैं समझता हूँ
प्राइम मिनिस्टर अपना काम करते तो फिर मुल्क आगे ना चला जाता।
आप मार्शल लॉ के हक में मुझे लगता है।
मैं मार्शल लॉ के हक में, देखें जी, जब आप हर काम, पाकिस्तान की फ़ौज दुनिया के सबसे बड़ी फ़ौज है और सबसे काबिल फ़ौज है, नहीं मतलब काबिलियत में, काबिलियत
बड़ी नहीं है, फैक्ट पे बात करें। अगर
तिरानवे हजार बड़ी काबिलियत है जी, तिरानवे हजार। हम तो इसी को चिपकाते हैं भाई, बड़ी काबिल फौज है जी, तिरानवे हजार। <laughs>
पाकिस्तान की फ़ौज दुनिया की सबसे, आपको नहीं पता पाकिस्तान की फ़ौज कितनी ताकतवर फ़ौज है।
मुझे तब पता हो ना जब गूगल या इंटरनेशनल रैंकिंग में पहले नंबर पे आए।
मुझे नहीं, उनको छोड़ें, गूगल को छोड़ देना जी, जो हमारी आर्मी ने जितनी तरक्की की है इस वक्त और जो आर्मी कर सकती है, मैं कहता हूँ हमारी आर्मी अमेरिका को भी शिकस्त दे सकती है, इतनी अमेरिका को भी शिकस्त दे सकती है हमारी आर्मी।
किस हवाले से? हाँ, हाँ, क्या ठीक हो गया,
हमारी आर्मी बहुत काबिल आर्मी है, लेकिन अब उसको अगर आप बाकी मामलात में उलझा के रखेंगे तो उसकी तवज्जो तो फिर मुख्तलिफ।
हट जाएगी। अच्छा।
अरे क्या मियां, क्या अबे ऐसा झूठ बोलो जिस पर थोड़ा विश्वास हो पाए। ऐसा झूठ बोलते हो जिसकी पोल क्या पैंट उतर जानी है। पैंट से याद आया, तिरानवे हजार तुम्हारे फौजियों ने पैंटें उतारी थी, भूल गए? तिरानवे हजार ने पैंटें उतारी सेवेंटी वन वॉर में। बड़ी काबिल फौज है जी आपकी।
आज तक 76 इयर्स में कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, बच्चा से लेकर बूढ़ा तक और तीन चार पीढ़ियां परदादा से लेकर आने वाली पीढ़ियों तक करते रह गए। आधा इंच आपकी फौज ने कश्मीर का नहीं लिया। पूछा नहीं आपने फौज से कि भैया इतनी काबिल फौज है तो आधा इंच भी नहीं ले पाए अब तक, छिहत्तर साल से बस नारे लगवाए जा रहे हो यार। सियाचिन, सियाचिन में क्या कर लिया भाई, वो भी गया आपके हाथ से। 71 में आधा मुल्क चला गया। बड़ी काबिल फौज है जी आपकी। और ये भाई साहब, इन्होंने वीडियो के शुरू में बताया था कि ये मीडिया पर्सन है। अब सोच लीजिए कि वहां की मीडिया कैसी है, आर्मी के तलवे चाटने वाली। ये तलवे चाटने वाले मीडिया पर्सन है भाई। बातों से लग गया होगा ना आपको क्लियर। इसीलिए पाकिस्तान बड़ा तरक्की कर रहा है जी, बड़ा तरक्की कर रहा है जी।
उसमें चली जाएगी ना।
ये आप सर कह रहे हैं कि ये अमेरिका को भी शिकस्त दे सकते हैं, और यहाँ पे कंसेप्ट जो दिया जाता है, जो पब्लिक में बात की जाती है कि पाकिस्तान में जो आर्मी चीफ या जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो अमेरिका की मर्जी से बनते हैं।
बिल्कुल हमारी आर्मी शिकस्त दे सकती है।
हमने उन्हें
मैं बताऊँ, आपका अभी एक्सपीरियंस भी कम है, छोटे हैं आप हमसे। मुझे बताएं दुनिया के अंदर कोई जिस्म है जिसके अंदर गोली नहीं घुसती है?
नहीं कोई लेकिन टेक्नोलॉजी है ना, देखें
अमेरिका क्या बेचता है? बात यह कि बहुत सी चीज़ हम में कर्जदार हैं, हम उनके कर्जदार हैं। कर्ज, देखिए मेरी बात सुने, मुझसे आपने पैसे लिए, मैं आपसे आप बदमाशी नहीं कर सकते, हम उनके आगे बोल नहीं सकते। वजूहात ये है, अगर एक बात बता दूं, पूरा पाकिस्तान चाहे तो एक दिन में पाकिस्तान का कर्जा उतार सकता है, लेकिन कोई उतारेगा नहीं।
ठीक है। अच्छा, अभी आपको पता है आर्मी चीफ ही आपने बोला कि भाई हम अमेरिका को शिकस्त दे सकते हैं। पहले नंबर पे ये शिकस्त देना है तो टेक्नोलॉजी में, मेरा तो विजन ही है टेक्नोलॉजी में, एजुकेशन में दें, हेल्थ में दें, इकोनॉमी में दें, मैं मैं सबसे पहले साथ होऊंगा कि पाकिस्तान को ये करना चाहिए। लेकिन आपने बोला हम शिकस्त दे सकते हैं, अभी
अच्छा चलो मान लिया अमेरिका से आपने कर्जा लिया, ये किया वो किया, भारत से तो दुश्मनी है ना, प्रॉपर दुश्मनी है ना। तो तुम्हारा जो फॉर्मर आर्मी चीफ है, इसके पहले वाला आसिम मुनीर के पहले जनरल बाजवा, वो ये क्योंकि अपने उसमें लिखवा के गया अपनी आर्मी के रूल बुक में कि जी हम सौ साल तक भारत से लड़ाई नहीं करना चाहते। बड़ी काबिल फौज है सर आपकी, तालियां आपकी काबिल फौज के लिए।
हम अमेरिका के हमारे आर्मी चीफ के भाई कश्मीर का इशू हल कर दो, अगर हम इतने पावरफुल हैं तो हम
उन्होंने बात की है कश्मीर के इशू पे भी, वहाँ बात की है।
हाँ नहीं तो मैं कह रहा हूँ क्यों वहां पे गए, खुद कर लें हल। जब हम उन्हें शिकस्त दे सकते हैं तो हल उनसे करवाने जा रहे हैं।
सर देखें, इकनॉमिकली तो वो स्ट्रांग है ना, हम स्ट्रांग नहीं हैं। जब हम इकनॉमिकली स्ट्रांग हो जाएंगे तो फिर हम किसी की आंखों में आंखें डाल के बात कर सकते हैं
आने वाले टाइम में कोई उम्मीद नज़र आ रही है कि यार पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जाएगा, हमारी करेंसी बेहतरी की तरफ जाएगी, हमारी टेक्नोलॉजी बेहतरी?
इंशाअल्लाह। अब आप ये देखें कि जब से ये आर्मी चीफ साहब आए हैं, कोई 50 बिलियन डॉलर के मुआहदे हो चुके हैं तीन चार मुल्कों के साथ, जिसमें दुबई है, सऊदी है, कतर है, कुवैत है।
और अब मज़ीद चाइना के साथ भी मामला बेहतर होने जा रहे हैं।
ठीक है।
काफ़ी इन्वेस्टमेंट आएगी पाकिस्तान में, इंशाअल्लाह पाकिस्तान।
लेकिन ये अवामी लीडर यानी प्राइम मिनिस्टर को करना चाहिए, लेकिन ठीक है आपकी अपनी आप लास्ट में सर क्या कहना चाहेंगे, बेहतरी की उम्मीद नज़र आ रही है और दूसरे नंबर पे रिलेशन नेबर से बेहतर होते नज़र आते हैं या ये छिहत्तर साल से कैसे?
हो जाएगा सर। अभी जो इस वक्त जो जैसे भाई ने बताया चीफ ऑफ आर्मी काम करते हैं, देखें आप लगे रहे लगे रहे, आपका काम नहीं हुआ। कभी ज़िंदगी में अचानक आपका काम हो जाएगा तो आप बोलेंगे ये हमारे लिए गॉड गिफ्ट है। इस वक्त जो हमारे चीफ ऑफ आर्मी हैं वो हमारे लिए गॉड गिफ्ट बनता है। इतने टैलेंट है उसके अंदर, हम तो दिन रात उसके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उसको और बुलंद करे।
अब प्राइम मिनिस्टर के लिए भी दुआ किया करें ना, कोई ऐसा प्राइम मिनिस्टर है जो वाकई में पब्लिक के वोट के साथ आए और पा, पाकिस्तान में पब्लिक के लिए, पाकिस्तान के लिए काम
उसको लाती है पब्लिक उसको फिर ये पाकिस्तान है, या जब बुलाते हैं गले में हार पहनाते हैं, जब उतारते हैं फिर जूते मारते हैं।
छोड़ो यार, वीडियो खत्म करो। आपको समझ में आया कि पाकिस्तान आज भिखारी क्यों है? इन जैसे नमूनों की वजह से है। ये जो नमूने बात कर रहे हैं ना, इन जैसे नमूनों की वजह से है। आसिम मुनीर तो गॉड बन के आया है। माथा पीट लूं मैं अपना। अभी थोड़े दिन पहले जनरल बाजवा भी ऐसा ही था, अब जनरल बाजवा को गालियां पड़ रही हैं। उससे पहले अयूब खान और याह्या खान और ये भी सब ऐसे ही थे, अब सब मिलकर गरियाते हैं। अरे कब पाकिस्तानी हो, कब आंखें खोलोगे तुम लोग अपनी यार, कब आंखें खोलोगे? तुम्हारे पिछवाड़े पे मार मार के सुझा दिया इन्होंने, आर्मी वालों ने, और तुम अभी भी आर्मी के गुण गा रहे हो। आसिम मुनीर महीने गॉड नजर आता है। कुछ नहीं हो सकता तुम लोगों का भाई, कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है तुम्हारा। तुम्हें पता ही नहीं है कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है। तुम लोग एक नंबर के लालची, लालच के चक्कर में मर रहे हो तुम लोग। बहुत बढ़िया काम चल रहा है जी, बहुत बढ़िया काम चल रहा है भाई। भारत की बात छोड़ दो, आपने इन दोनों इन दोनों लोगों की बातें सुनी आपने? उम्र में शायद मुझसे ज्यादा होंगे ये लोग, तो पता नहीं पचास के होंगे, मैं फोर्टी थ्री का हो, हो चुका हूं। लेकिन बातें आप सुन लो इनसे। सामने आसिम मुनीर होते ना तो उनका जूता होता अपना पोछ पोछ के चाट रहे होते ये लोग, अपनी वफादारी साबित करने के लिए कि देखो हम हम कितने वफादार हैं हम आर्मी के। आप लोग कैसे सोच लेते हो कि भाई आर्मी भला कर रही है आपका? आर्मी जोंक है, चिपटी हुई है 76 ईयर से, और वो चूस रही है आपका खून, लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा, अभी भी समझ में नहीं आया। 50 बिलियन डॉलर की बात करते हो, 5 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट आ जाए आसिम मुनीर का कार्यकाल में, फिर बात करेंगे। 50 तो छोड़ दो।
आप लोगों ने अपनी औकात इसी वजह से गिराई है, आपकी हैसियत दिख रही है। सिपह सालार के साथ रहेंगे तो भाई चूंकि पावर है तो कुछ मिल जाएगा, बोटियां मिल जाएंगी कुछ। ऐसे हैं आप लोग। असल जड़ आप लोगों को अभी तक समझ में नहीं आई। हमारा, हमारे लिए अच्छा है, असल जड़ आप मत समझें, बिल्कुल समझने की जरूरत नहीं है आपको असल जड़। अपने आप को तबाह करने के लिए इससे बेहतर चीज और क्या हो सकती है। कोई गोला, बंदूक, बारूद, मिसाइल, एटम कुछ काम नहीं आएगा। यही काम आ रहा है तबाही बर्बादी के लिए, जो इन दोनों लोगों ने अपनी सोच प्रकट की है। चलिए comment करके जरूर बताएं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।